Everyone, this is Kapil Kadiyan, your science Guruji. इस वीडियो के अंदर आपके लिए लेके आए हैं most important question answer for your board exam. तो चैप्टर Control and Coordination के वो सभी क्वेश्चंस कराएंगे जो आपके फाइनल बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिए और जो भी फ्रेंड्स मेरे साथ फर्स्ट टाइम जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो first question, name the two specialised tissue that provide control and coordination in a multicellular organism. तो आंसर क्या राइट डाउन करोगे आप? Nervous and muscular tissue, these are the two specialized tissue that provide the control and coordination in a multicellular organism. कि जो मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं बेसिकली उनके अंदर जो Control and Coordination करते हैं उसके दो स्पेशलाइज्ड टिश्यू हमारे पास नर्वस एंड मस्कुलर टिश्यू रहेंगे। सेकेंड क्वेश्चन हमारे पास, list two body function that will be affected if a cerebellum get damage. तो इसका आंसर क्या राइट डाउन करना है आपने? फर्स्ट पॉइंट हमारे पास walking in a straight line, second हमारे पास picking up a thing from the grounds. So ये हमारे पास इसका आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर सेकंड का। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास question number third, write the role of a motor area in a brain. कि क्या रोल है मोटर एरिया का ब्रेन के अंदर। तो इसका आंसर क्या राइट डाउन करना आपने कि motor area of the brain control the movement of a voluntary muscles. किसको Control करता है ये? वॉलेंट्री मसल्स को Control करेगा। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर फोर काफी इंपॉर्टेंट है, ये कई बार बोर्ड एग्जाम्स में ऑलरेडी पूछा गया है। Give the scientific name of the following region of the human brain. First is a region for the sight, second हमारे पास region which control the salivation. अब हमारे पास रीजन फॉर साइट के लिए यदि बात करते हैं, this is a cerebrum. Cerebrum basically किसके अंदर प्रेजेंट करता है? This is a fore brain के अंदर। This is the main thinking part of the brain. Second हमारे पास region which is control the salivation, तो वो कौन Control करेगा? मेडुला। ये कहाँ पर प्रेजेंट करता है? बेसिकली हिंड ब्रेन के अंदर। तो ये सारे क्वेश्चन वन बाय वन सभी आपने अच्छी तरह से लर्न कर लेने हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव हमारे पास, how nerve impulse get transmitted across the synapse. अब इसका आंसर क्या राइट डाउन करोगे आप कि neuron ending transmit the nerve impulse to the dendrites of a next neuron through in the chemical called is a neurotransmitter. अब जब दो न्यूरॉन्स आपस में मिलते हैं तो वहां पर एक गैप बनता है, उस गैप को हम साइनेप्स कहते हैं और वहीं पर एक केमिकल सब्सटेंस रिलीज होता है। This is the name of a neurotransmitter. उस केमिकल का नेम क्या रहेगा हमारे पास? न्यूरोट्रांसमीटर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास question number six, list in a tabular form of a two difference in the reflex action and walking. तो रिफ्लेक्स एक्शन और वॉकिंग के अंदर आपने कोई भी दो डिफरेंसेस राइट डाउन करने हैं। फर्स्ट हमारे पास reflex action, second is a walking. Reflex action is the immediate response to the stimulus. ये इमीडिएट रिस्पॉन्स करता है बेसिकली टू द स्टिमुलस को। यदि वॉकिंग की बात करें, walking is a voluntary action, ये जो हमारी विल के अकॉर्डिंग होती है उसको हम क्या बोलते हैं? वॉलेंट्री एक्शंस कहते हैं। सेकेंड हमारे पास रिफ्लेक्स एक्शन की बात करें, it is controlled by a spinal cord. ये किसके द्वारा Control होता है? स्पाइनल कॉर्ड के द्वारा। But walking is controlled by a brain. Brain means like is a cerebellum के द्वारा Control होगा। नेक्स्ट हमारे पास यदि बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर सेवन कि different part of a brain are associated with a specific function. Name the part of a human brain which is perform of the following function. First is a Sensation of a feeling full, second vomiting, third हमारे पास picking up of a pencil and riding a bicycle. अब यहाँ पर वन वन मार्क्स क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसके अंदर आपने बताना कि कौन सा पार्ट होगा ब्रेन का जो एसोसिएट करेगा इन स्पेसिफिक फंक्शंस के लिए। तो पहला हमारे पास sensation of a feeling full के लिए फोर ब्रेन, सेकंड वोमिटिंग के लिए मेडुला जिसको हिंड ब्रेन के अंदर प्रेजेंट करता है, picking up of a pencil cerebellum hind brain के अंदर प्रेजेंट करेगा, राइडिंग ए बाइसिकल ये भी क्या रहेगा हमारे पास सेरिबिलम, ये भी कहाँ प्रेजेंट करता है बेसिकली हिंड ब्रेन के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट हमारे पास, ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Name the part of a human brain which is control the voluntary action and involuntary action. Second part हमारे पास यहाँ पर दे दिया, write the function of a peripheral nervous system जिसको हम पीएनएस कहते हैं। Name the component of a this system stating their origins. अब इसका आंसर देखिए, सबसे पहले हमारे पास ए के फर्स्ट पार्ट का आंसर हमारे पास क्या रहेगा, वॉलेंट्री एक्शन का fore brain, fore brain means like is a cerebrum. Second यदि बात करते हैं इनवॉलेंट्री एक्शन का, तो ये हमारे पास रहेगा हिंड ब्रेन जो मेडुला ओब्लिगेंटा बोलते हैं। नेक्स्ट हमारे पास था बेसिकली बच्चों पीएनएस के बारे में कि PNS help in the facilitating the communication between, किसके बीच में कम्युनिकेट करेगी ये, सीएनएस के बीच में। सीएनएस का मतलब central nervous system and other part of the body. PNS जो कम्युनिकेट करती है वो CNS and other part of the body के साथ कम्युनिकेट करती है। अब इसके जो कंपोनेंट्स होंगे हमारे पास, कंपोनेंट ऑफ ए पीएनएस, पहला हमारे पास है क्रेनियल नर्व्स। क्रेनियल नर्व्स कहाँ से निकलती हैं, अराइज फ्रॉम दी ब्रेन से। सेकंड हमारे पास है स्पाइनल नर्व। स्पाइनल नर्व कहाँ से निकलेंगी, arise from the spinal cord. तो ये इसके बेसिकली कंपोनेंट्स रहेंगे किसके, पीएनएस के। ये आपने अच्छी तरह से लर्न कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास वन मार्क्स क्वेश्चन है, give one example of a chemotropism. अब कैमोट्रोपिज्म का जो एग्जाम्पल हमारे पास वो रहेगा the growth of a pollen tube towards in the ovule. तो ये इसका एग्जाम्पल सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास question number ten, how do the shoot and root of a plant respond to the pull of a earth gravity. अब इस केस में देखिए बच्चों, क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि the shoot and root of a plant respond to the pull of a earth gravity. तो इसका आंसर क्या राइट डाउन करोगे आप कि रूट्स ग्रो डाउनवर्ड, जो रूट्स है वो डाउनवर्ड जाएगी, downward means like is a towards gravity, while जो शूट्स होती है यूजुअली ग्रो अपवर्ड, वो ऊपर की तरफ जाएगी, means like is a away from the earth, वो मतलब अवे जा रही है कहाँ पर, अर्थ से। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास question number eleven, state the main function of a abscisic acid in a plant. तो एब्सिसिक एसिड का जो मेन फंक्शन है प्लांट के अंदर वो क्या करवाता है, ये inhibited growth of a plant. Next question हमारे पास question number twelve, how shoot and root of the plant respond to the light, कि कैसे शूट और रूट बेसिकली प्लांट के अंदर रिस्पॉन्ड करती है टू दी लाइट्स के अकॉर्डिंग। अब इसका आंसर राइट डाउन करना है आपने, the shoots respond by bending towards the light, कि जो शूट है वो किसकी तरह, किस तरह रिस्पॉन्ड करेगी, बेंड हो जाएगी टूवर्ड्स लाइट की साइड में। And root respond by bending away from the light, कि जो रूट्स है वो दूर चली जाएगी कहाँ पर, अवे फ्रॉम दी लाइट से। तो ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास question number 13, how do auxin promote the growth of a tendril around a spot. अब इस केस में देखिए टेंड्रिल्स क्या होते हैं, बेसिकली सेंसिटिव पार्ट्स होता है ये किसके अंदर जो बेल वाले पौधे होते हैं कि when a tendrils come in contact with any spot, जब टेंड्रिल किसके कॉन्टैक्ट में आ जाता है किसी भी स्पॉट के, तो इट मीन्स क्या है, auxin diffuse towards the part away from the contact. जो ऑक्सिन है वो डिफ्यूज होगा towards the part away from the contact. Second point, the part in a contact with a spot do not grow as rapidly as the part of a tendril away from the spot, क्योंकि जो टेंड्रिल है वो कहाँ पर चला गया, स्पॉट से दूर चला गया। Causing the tendril is a coil around the spot. Basically जो टेंड्रिल्स है वो एक कोयल के रूप में एक स्पॉट प्रोवाइड करता है। तो ये क्वेश्चन भी बच्चे बहुत अच्छे तरीके से आपने लर्न कर लेना, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास question number 14, name the plant hormone responsible for the following function. पहला दे दिया आपको यहाँ पर growth of a stem, second है प्रमोट सेल डिवीजन, थर्ड हमारे पास wiltings of a leaves and next is a inhibited growth. अब इस केस में देखिए सबसे पहले हमारे पास यदि ग्रोथ ऑफ ए स्टेम्स की बात करते हैं तो वो कौन कराता है, ऑक्सिन या फिर gibberellin. Second promote of a cell division cytokinin. Next हमारे पास विटलिंग ऑफ ए लीव्स क्या है, basically abscisic acid. Inhibited growth कौन कराएगा, बेसिकली वो भी एब्सिसिक एसिड। तो ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, इनको आपने बहुत अच्छे तरीके से लर्न करना है with in written practice. Next question हमारे पास question number 15, a boys run on seeing a stray dog. Stray dogs कौन से होते हैं, जो बेसिकली आवारा डॉग्स होते हैं। His breathing becomes a very fast and blood pressure also increase. Name the hormone found to be high in the blood and gland which is produce it. अब इस केस में देखिए बच्चों किसकी बात कर रहे हैं, ब्लड प्रेशर की बात कर रहे हैं, ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो जाता है। अब इसका आंसर है हमारे पास एड्रेनालाइन, और जो ग्लैंड बनेगी वो कौन सी बनेगी, एड्रेनल ग्लैंड्स बनेगी। ये is a very important for 1 marks question, इसको भी अच्छी तरह से लर्न कीजिए। Next question, name the mechanism by which the amount of a hormones in the blood is regulated. तो उस मैकेनिज्म्स का नेम क्या रहेगा हमारे पास, this is a feedback mechanism. तो ये आंसर लिखोगे आप, this is a feedback mechanism. Next question, why endocrine gland release their secretion into the blood. कि एंडोक्राइन जो ग्लैंड्स होती है वो रिलीज करती है their secretion into the blood. तो इसका आंसर क्या लिखोगे, it is because endocrine glands are a ductless. ये क्या होती है, डक्टलेस ग्लैंड होती है, इसके अंदर डक्ट्स नहीं होते। नेक्स्ट हमारे पास है question, what is the feedback mechanism of a hormonic regulation, take an example of a insulin, explain the phenomena. अब यहाँ पर डेफिनेशन पूछ ली गई है कि what are a feedback mechanisms क्या होता है। तो इसका आंसर क्या राइट डाउन करना आपने बेसिकली बच्चों कि mechanism by which the amount of a any chemical increase और decrease resulting in the secretion of the related hormones, कि वो mechanism by which the amount of any chemical, कोई भी केमिकल इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा resulting in the secretion of a related to the hormone से, उसको आप क्या बोलोगे, feedback mechanism of a harmonic regulation.
अब इसके जो एग्जाम्पल्स हैं इंसुलिन के अकॉर्डिंग बताए गए हैं कि when a sugar level rise, जैसा कि शुगर लेवल इंक्रीज हो जाता है बॉडी के अंदर तो इंसुलिन सिक्रेशन वो भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। Second, when a sugar level falls, यदि शुगर लेवल फॉल्स हो जाता है तो इंसुलिन सिक्रेशन वो भी क्या हो जाएगा, बेसिकली रिड्यूस हो जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास है what is a insulin, insulin क्या होता है and why are some patient of a diabetes treated by giving injection of a insulin. अब सबसे पहले देखिए बच्चों इंसुलिन की डेफिनेशन, जिसको हम डायबिटीज वगैरह कहते हैं, कि ये hormone produce in the pancreas, ये हार्मोन किसके द्वारा प्रोड्यूस होता है, पेनक्रियास के द्वारा, which regulate the amount of a glucose और शुगर इन दी ब्लड, जो बेसिकली किसको रेगुलेट करता है, ग्लूकोज और शुगर को रेगुलेट करता है ब्लड के अंदर, उसको हम क्या बोलेंगे, insulin. To reduce the blood sugar, basically इसके अंदर देखिए अब इंजेक्शंस क्यों लेते हैं, इसलिए इंजेक्शंस लेते हैं कि to reduce the blood glucose level, ताकि ब्लड के अंदर जो ग्लूकोज का लेवल है, शुगर का लेवल है, उसको रिड्यूस किया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कि why is use of a iodise salt advisable, name the diseases cause due to the deficiency of a iodine in our diet, state one symptoms. आपने इसका एक सिम्टम्स बताना है। सेकेंड पार्ट हमारे पास है how do nerve impulse travel in the body, कि कैसे नर्व इंपल्स ट्रेवल करती है बॉडी के अंदर, एक्सप्लेन it. अब सबसे पहले हम आयोडीन की बात कर रहे हैं कि iodine is essential for the functioning of a thyroid glands. ये किसके लिए बेसिकली इंपॉर्टेंट है, थायराइड ग्लैंड्स के लिए। फॉर्मेशन ऑफ किसकी फॉर्मेशन देता है, थायरोक्सिन हार्मोन्स की फॉर्मेशन देगा। सेकेंड, इसकी वजह से जो, जो डिसीजेज होती है बेसिकली बच्चों को कौन सी होती है, goitre. Goitre diseases is cause by the deficiency of a iodine in our diet. यदि हमारी डाइट के अंदर हमें आयोडीन भरपूर ना मिले तो it means इसे गोइटर की जो डिसीज है वो हो जाती है। इसका रीजन क्या है हमारे पास बेसिकली यदि बात करें गोइटर का कि swollen neck in one of the symptoms, ये इसका एक सिम्टम्स रहेगा कि इसके अंदर जो नेक होती है वो स्वेलअप हो जाती है, वो फूल जाती है। नेक्स्ट हमारे पास है नर्व इंपल्स वाला। नर्व इंपल्स कैसे ट्रेवल करती है बॉडी के अंदर, तो देखिए इसके अंदर क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा कि impulses travel as a electrical impulse, कि जो इंपल्स है वो ट्रेवल करेगी किसके रूप में, एक इलेक्ट्रिकल इंपल्स के रूप में, from dendrite to the cell body, dendrite से किसकी तरफ, सेल बॉडी की तरफ, then along to the axon to the neuron end, और एक्सॉन से होते हुए कहां पर चली जाएगी, न्यूरॉन एंडिंग तक या नर्व एंडिंग तक। At the end of a some chemical are release, जब एंड हो जाता है तो उस समय एक केमिकल सब्सटेंस रिलीज होता है which fill the gap of a synapse, उस गैप को कौन फिल करेगा, synapse, and start a similar electrical impulse to the another neurons, और वहीं से इलेक्ट्रिकल जो इंपल्स है वो अनदर न्यूरॉन्स की वो स्टार्टअप हो जाती है कि and impulse further travel in the body, और वो फर्दर ट्रेवल करती है किसके अंदर, बेसिकली बॉडी के अंदर। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेसिकली बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है question number twenty one, answer of the following questions. यहाँ पर आपको काफी क्वेश्चन दे दिए, फोर पार्ट है। यहाँ पर देखिए सबसे पहले हमारे पास कि name the endocrine gland associated with brain, जो एसोसिएट करती है ब्रेन के अंदर वो एंडोक्राइन ग्लैंड का नाम क्या रहेगा हमारे पास, this is a pituitary gland.
सेकंड यदि बात करें कि which gland secrete a digestive enzymes as well as a hormones, तो वो कौन सी करती है बेसिकली बच्चों? पेनक्रियास। नेक्स्ट हमारे पास है name the endocrine gland associated with kidney, जो किडनी के अंदर एसोसिएट करती है एंडोक्राइन ग्लैंड वो कौन सी होगी? एड्रेनल ग्लैंड्स होगी। नेक्स्ट हमारे पास which endocrine gland is present in a male but not in a female, वो कौन सी है? टेस्टिस। टेस्टिस बेसिकली मेल के अंदर प्रेजेंट करती है बट फीमेल के अंदर नहीं प्रेजेंट करती। तो ये सारे क्वेश्चंस आपने बहुत अच्छी तरह से लर्न अप करने हैं। Next question one marks question है कि what are the fluid present in the, या फिर ऐसे लिखिए what are the fluid present in between of the meninges. Meninges के अंदर जो बेसिकली फ्लूइड प्रेजेंट करता है वो कौन सा होगा? Basically this is a cerebrospinal fluid. Next question हमारे पास, ये तीनों क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्वेश्चन नंबर 23, 24 एंड 25 कि why and adrenaline is known as a emergency hormones, इसको इमरजेंसी हार्मोन्स क्यों कहा जाता है? अब इस केस में देखिए बच्चों, adrenaline is a hormone secreted at the time of emergency. ये कब सीक्रेट होती है? जब टाइम ऑफ ए इमरजेंसी या कोई भी स्ट्रेस होता है बॉडी के अंदर। इट रेगुलेट, किसको रेगुलेट करती है ये? Heart beat and oxygen level in the body. These conditions and therefore is also known as a emergency hormones. इसको इसलिए क्या बोला जाता है? इमरजेंसी हार्मोन्स। दोबारा फिर देखिए इसको एक बार कि जो एड्रेनालाइन है ये एक हार्मोन है सिक्रेटेड एट, कब सिक्रेट होगा? Basically time of a emergency और स्ट्रेस के समय। ये रेगुलेट करेगा किसको? हार्ट बीट को और oxygen level of the body के अंदर, जब भी कोई कंडीशन होती है बेसिकली स्ट्रेस की या कोई इमरजेंसी की, इसलिए इसको हम क्या बोल देते हैं? This is a emergency hormones. Next हमारे पास है pituitary is known also as a master gland. इसको मास्टर ग्लैंड क्यों कहा जाता है? कि pituitary gland is control the activity all other the gland in our body. ये सारी बॉडी की एक्टिविटीज को Control करती है, ये ब्रेन के अंदर प्रेजेंट करती है, तो इसलिए इसको क्या बोलते हैं? This is called is a master gland. इसको क्या बोला जाएगा बच्चों? मास्टर ग्लैंड बोला जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 25, endocrine gland also called is a ductless gland. इसको डक्टलेस ग्लैंड क्यों कहते हैं? कि these gland lack external ducts. इसके अंदर क्या होती है? लैक, लैक मीन्स कमी, किसकी बेसिकली बच्चों? External ducts for a discharging their secretion in the blood, ताकि वो डिस्चार्ज ना कर सके सिक्रेशन इन दी ब्लड के अंदर। तो इसके अंदर बेसिकली किसकी कमी होती है? Lack of a external ducts की कमी होती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्वेश्चन नंबर 26 कि what is a reflex arc. Reflex arc क्या होती है? How do a muscle cell move, और कैसे मसल सेल मूव करते हैं। तो सबसे पहले देखिए हमारे पास रिफ्लेक्स आर्क की डेफिनेशन कि the pathway taken by nerve impulse in a reflex action is called is a reflex arc. उसको आप क्या बोलोगे? रिफ्लेक्स आर्क। कि they allow a rapid response. ये बेसिकली क्या करती है? एक रैपिड रिस्पॉन्स करती है। For example pulling of a hand on touching a hot object. तो ये इसका एग्जाम्पल रहेगा बेसिकली, सिर्फ जस्ट ओनली सिंपल डेफिनेशन बच्चों।
कि pathway taken by a nerve impulse in a reflex action, की वो पाथवे जो टेक किया किसने, नर्व इंपल्स ने during the reflex action is called is a reflex arc. ये basically they allow rapid response के लिए होती है और इसका एग्जाम्पल आपने यहाँ पर देख ही लिया। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, how do muscle cell move, कि मसल सेल कैसे मूव करेंगे। तो इसका आंसर देखिए आप कि muscle cell have a specialise protein, कि मसल सेल के अंदर क्या होते हैं, एक स्पेशल प्रोटीन्स होते हैं दैट चेंज देयर शेप, अपनी शेप को वो चेंज कर लेते हैं, and arrangement in the cell in response to the electrical impulse, और अरेंजमेंट करते हैं किसकी basically in a cell to the response, ताकि वो रिस्पॉन्स कर सके किसको, इलेक्ट्रिकल इंपल्स को। This force of a muscle cell in contact and relax and causing of their movement, तो इसलिए जो फोर्स होती है मसल सेल्स की वो कॉन्ट्रैक्ट करती है एंड रिलैक्स करती है, इसी का कारण क्या होगा, बेसिकली मूवमेंट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है कि what are a nastic movements क्या होती है, give an example of each of. तो नास्टिक मूवमेंट का एग्जाम्पल भी आपने देना है। तो सबसे पहले हम जानेंगे नास्टिक मूवमेंट होती क्या है कि nastic movement are a non directional movement. ये बेसिकली क्या होती है, नॉन डायरेक्शनल मूवमेंट्स होती है to the stimuli due to the change in the turgidity of the cell. ये बेसिकली क्या चेंज करती है, टर्जिडिटी चेंज करती है सेल के अंदर। अब इसका एग्जाम्पल देखिए हमारे पास कि dropping of a leaves in a mimosa pudica. अब ड्रॉपिंग किसका होना, लीव्स का, किसके इसमें बेसिकली बच्चों मिमोजा पुडिका, जिसको हम बेसिकली क्या बोलते हैं, टच मी नॉट प्लांट्स। अब इसके जो हमारे पास टाइप्स हैं, तो टाइप पहले कौन सा होगा हमारे पास, this is a photonasty means like light. Second हमारे पास थिग्मोनास्टी, इंसेक्ट्स होते हैं। उसके बाद थर्मोनास्टी, टेम्परेचर, एंड नेक्स्ट हमारे पास seismonasty like is a touch. तो ये एग्जाम्पल किसके रहेंगे हमारे पास, नास्टिक मूवमेंट्स के एग्जाम्पल रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है name the part of a neuron where the information is required. तो इन्फॉर्मेशन कहाँ पर रिक्वायर्ड होती है, डेंड्राइट्स के अंदर इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास name the part of a brain which control the posture and balance of the body. जो बैलेंस बना के रखता है, पोस्चर बना के रखता है बॉडी का, वो कौन सा है, सेरिबिलम। नेक्स्ट हमारे पास है क्वेश्चन नंबर थर्टी कि what are the role of a brain in the reflex action. Reflex action का क्या रोल होगा ब्रेन के अंदर। तो देखिए इसके अंदर कि brain has no role in the play of a reflex action, इसका कोई भी रोल नहीं है किस केस में, रिफ्लेक्स एक्शन के केस में। It is an extremely quick action, ये बेसिकली क्या होता है, क्विक एक्शन होता है कि which does not involve any thinking by the brain, इसके अंदर कोई भी थिंक नहीं किया जाता ब्रेन का। In this type of action the stimulus are received by the spinal cord, कि कोई भी जो स्टिमुलस है वो रिसीव करता है किसके द्वारा, spinal cord and send to the response, और उसी टाइम वो सेंड कर देता है रिस्पॉन्स को। एग्जाम्पल हमारे पास coughing, the action is registered in the, basically कहाँ पर रजिस्टर्ड होता है, सेरिब्रल ब्रेन के अंदर, जस्ट फॉर दी मेमोरी के लिए। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला भी।
नेक्स्ट हमारे पास एक फ्लो चार्ट है। बेसिकली बच्चों ये फ्लो चार्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, जिसके अंदर हम बात करेंगे glands and hormone secreted by them. तो सबसे पहले हमारे पास ग्लैंड की बात कर रहे हैं, फिर हार्मोन्स की बात कर रहे हैं, फिर उनके फंक्शंस की और उनके टारगेट साइट क्या होगी। सबसे पहले हमारे पास है हाइपोथैलेमस। हार्मोन्स क्या करेगा, ये रिलीजिंग हार्मोन्स होते हैं, ये आर एच जिसे बोलते हैं, सेकेंडली ग्रोथ इनहिबिटेटिंग हार्मोन्स। अब इसके जो फंक्शन होंगे regulate a secretion of the pituitary hormones, किसके द्वारा इसके जो फंक्शन है किसको रेगुलेट करते हैं, ये regulate secretion of a pituitary hormones को। अब इसकी जो टारगेट साइट होगी वो कौन सी होगी, पिट्यूटरी ग्लैंड्स इसकी टारगेट साइट होगी। तो वन बाय वन सभी को इसको लर्न करना है। सेकंड हमारे पास है पिट्यूटरी ग्लैंड्स। अब पिट्यूटरी ग्लैंड्स जो हमारे पास हार्मोन्स की बात करें तो हार्मोन कौन सा होगा, ये this is a growth hormones. अब इसके जो फंक्शन होंगे control the growth of a dwarfism and a gigantism. Next हमारे पास यदि इसकी टारगेट साइट की बात करें तो various body cell which undergoes the growth, जहां पर क्या होती है, ग्रोथ होती है। तो ये आपने काफ़ी इंपॉर्टेंट वे से लर्न कर लेने हैं। नेक्स्ट हमारे पास यदि बात करें थायराइड ग्लैंड्स की, थायराइड ग्लैंड्स के अंदर यदि हार्मोन्स की बात करें तो आपने यही करना है, सबसे इंपॉर्टेंट है थायरोक्सिन। नेक्स्ट हमारे पास है ट्राई आयोडोथायो थायरोनाइन। नेक्स्ट हमारे पास है थायरोकैल्सिटोनिन, अब इसको टीसीटी बोल देते हैं बेसिकली। अब इसके जो फंक्शन रहेंगे हमारे पास regulate a metabolic RBC formations, regulate of a calcium level in the body. अब इसका जो टारगेट साइट रहेगी this is a body tissue, इसका टारगेट साइट रहेगी। नेक्स्ट हमारे पास यदि बात करें फोर्थ नंबर की ग्लैंड रहेगी एड्रेनल ग्लैंड्स। अब इसके अंदर हार्मोन्स कौन सा होगा, एड्रेनालाइन हार्मोन्स होगा, जो बेसिकली यहाँ पर इसके फंक्शंस की बात करें तो इसके फंक्शन हमारे पास स्वेटिंग, हार्ट बीटिंग, ये सारे इसके फंक्शन है। तो इसके जो टारगेट साइट रहेगी वो क्या रहेगी, this is a body tissues का टारगेट साइट रहेगा। नेक्स्ट हमारे पास इसी के साथ साथ है पेनक्रियाज। अब पेनक्रियाज जो है इसके अंदर आपने जो दो हार्मोन्स करने, पहला कौन सा करना इंसुलिन, सेकंड कौन सा करना glycogen. This is a both are important. Insulin जो है इसका रेगुलेट करता है किसको, ग्लूकोज को। उसके बाद है हेमियोस्टेसिस और stimulate of the glycolysis and control the carbohydrate metabolism, मतलब बॉडी के अंदर कार्बोहाइड्रेट को Control करना, उसके मेटाबॉलिज्म को Control करना। ग्लाइकोजन मेंटेन करता है ग्लूकोज लेवल को, स्टिमुलस ऑफ ए ग्लाइकोजेनेसिस। अब उसका जो टारगेट साइट रहेगा हमारे पास वो क्या रहेगा, टिश्यू रहेगा। नेक्स्ट टेस्टिस की बात करते हैं तो टेस्टिस बेसिकली मेल के अंदर होते हैं ये ग्लैंड्स। उसके साथ साथ इसके हार्मोन्स कौन से होंगे, टेस्टोस्टेरोन्स, और उसके बाद है एंड्रोजीन्स। अब ये बेसिकली इसके जो फंक्शन होंगे बच्चों कि play a role in the development of a male reproductive tissue and promote of a secondary sexual character in the male. अब इसके जो टारगेट साइट रहेगी मेल बॉडी टिश्यू रहेगी। नेक्स्ट हमारे पास यदि बात करें नंबर सेवन की ओवरी। ओवरी जो हमारे पास है ग्लैंड, ये बेसिकली फीमेल के अंदर होती है। इसके जो हार्मोन है हमारे पास एस्ट्रोजिन और जेस्ट्रियोन। अब इसके अंदर यदि बात करें पहले एस्ट्रोजन्स की, help in the development of a female secondary sexual characters, और ये बेसिकली क्या करता है, सपोर्ट ऑफ ए प्रेगनेंसी। अब इसका जो टारगेट साइट रहेगी हमारे पास फीमेल बॉडी टिश्यू रहेगी। तो ये थे हमारे पास टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मैंने आज आपके लिए कराए। आगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर फिर आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आएंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक। जय हिंद, जय भारत।